नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel job luck पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Ptet counselling 2020 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Ptet 2020 का अंत, साथ ही Ptet 2021 का आगाज़। कब से भरे जा रहे हैं Ptet 2021 के फॉर्म, साथ ही Ptet 2020 के रिफंड का प्रोसेस कब से स्टार्ट होगा। उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे इस बारे में कि भाई आपने बता रखा था कि अंतिम चांस आएगा, लेकिन वो तो नहीं आया, Ptet 2020 का अंत ज़रूर हो चुका है। तो इसका रीज़न क्या है, संपूर्ण जानकारी आज के वीडियो में आपको दी जाएगी। उससे पहले फ्रेंड्स आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट की आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में स्थित बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें, जिससे Ptet 2020 तथा Ptet 2021 से संबंधित हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन समय रहते आपको मिल सके। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले तो बात कर लेते हैं Ptet 2020 के बारे में। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक नया लिंक यहां पर आपको देखने को मिलता है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह की नई पीडीएफ ओपन हो जाती है। इस पीडीएफ के अंतर्गत साफ और स्पष्ट लिखा है कि भाई बीएड दो वर्षीय पाठ्यक्रम साथ ही बीएड चार वर्षीय पाठ्यक्रम की जो प्रवेश की प्रक्रिया है वो पूर्ण हो चुकी है और इसी को मद्देनज़र रखते हुए इन छात्रों के ऑनलाइन क्लासेस की व्यवस्था महाविद्यालय द्वारा की जाए और साथ ही छात्रों से किसी भी प्रकार का कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाए, यानी अवैध शुल्क नहीं लिया जाए। अगर ऐसा कॉलेज नहीं करता है और छात्रों से बिना मतलब कोई पैसे लेता है तो कॉलेज के खिलाफ बहुत ही जल्द अन्य कार्रवाई की जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं Ptet 2021 के बारे में। तो साफ और स्पष्ट आप देख सकते हैं आज के बीकानेर के दैनिक भास्कर में इस नोटिफिकेशन को जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत लिखा है कार्यालय समन्वयक Ptet 2021 और Ptet 2021 के Ptet 2021 के एग्जाम के लिए यहाँ पर आपकी न्यूनतम योग्यता, यानी आपके अगर आप यहाँ पर Ptet 2021 के एग्ज़ाम में बैठना चाहते हैं तो आपके स्नातक या फिर स्नातकोत्तर यानी यूजी या पीजी में कम से कम 50% अंक होने चाहिए। किसके लिए? जो जनरल या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं। साथ ही जो राजस्थान के अनुसूचित जाति जनजाति यानी S C S T O B C विशेष पिछड़ा वर्ग यानी दिव्यांग तथा विधवा तलाकशुदा एवं महिला अभ्यर्थी, इन सभी के लिए 45% अंक होने चाहिए। चाहे यूजी में हो चाहे पीजी में हो, किसी में हो, आप यहां पर Ptet 2021 दे सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स सेम यहां पर आपके चार वर्षीय कोर्स के लिए हैं, यानी इसके लिए आपके ट्वेल्थ में कम से कम 50% अंक होने चाहिए जो भी जनरल या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। साथ ही राजस्थान के ऐसे अभ्यर्थी जो S C S T OBC विशेष पिछड़ा वर्ग दिव्यांग या विधवा तलाकशुदा महिला अभ्यर्थी हैं, उनके लिए 45% अंक होना अनिवार्य बताया गया है। Then friends बात करते हैं अगर इसके ऑनलाइन फॉर्म की, तो यहाँ पर इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं 3 फरवरी 2021 से। साथ ही आपके लिए ये अंतिम तिथि रहेगी 10 मार्च 2021 तक, यानी जैसे ही इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होंगे आपको तुरंत वीडियो उपलब्ध हो जाएगा कि भाई step by step without mistake आपको इसको किस प्रकार से फिल करना है। साथ ही आपके यहाँ पर प्रवेश परीक्षा की डेट रविवार 16 मई 2021 दी गई हैं। जिनको भी 2020 की counselling की प्रक्रिया के दौरान कॉलेज आवंटित नहीं हुआ है, ऐसे छात्रों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Ptet 2021 का notification आ चुका है और इस बार सभी कुछ समय पर होगा, यानी लगभग लगभग आपके अगस्त माह तक फिर से counselling प्रक्रिया का अंत भी हो जाएगा। इस बार कोविड की वजह से देर हो गई थी। उसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं आगे, तो इसके फॉर्म को भरने के लिए यानी इसकी फ़ी आपके पाँच सौ रुपये की रहेगी, जिसे आप debit card, credit card, net banking किसी से भी भर सकते हैं। तो इसके बारे में दिक्कत नहीं लेनी है। जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होता है आपको तुरंत वीडियो उपलब्ध हो जाएगा, यानी कब, तो तीन फरवरी 2021 को Job Luck की तरफ से आपको इसका वीडियो उपलब्ध हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं Job Luck द्वारा बताए गए आपको इन्फॉर्मेशन की कि भाई पहले से आपको बता रखा था कि Ptet दो वर्षीय पाठ्यक्रम में एक अंतिम चांस का मौका आएगा। फ्रेंड्स ये नहीं आया, इसका रीज़न तो एकदम स्पष्ट रूप से मैं आपको नहीं दे सकता, पर इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि मैं अपनी बात पर अभी भी हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर साफ और स्पष्ट मैं आपको बता दूँ कि भाई आप अपने नज़दीकी किसी भी बीएड कॉलेज में चले जाना और वहाँ पर आप पता कर लेना, आपको कम से कम तीन चार तीन चार सीटें रिक्त मिलेगी हर एक कॉलेज में। और फ्रेंड्स यही रीज़न है कि आपके लिए अंतिम चांस का ऑप्शन आना चाहिए था। बट फ्रेंड्स बात ये भी है कि यहाँ पर counselling प्रक्रिया बहुत ज़्यादा यहाँ पे लंबी चल चुकी है और उस वजह से यहाँ पर Ptet 2021 का भी इनको notification जारी करना था और उसी वजह से Ptet 2020 को इन्होंने क्लोज़ कर दिया है। इससे इनका खुद का घाटा है, क्योंकि फ्रेंड्स प्रत्येक स्टूडेंट करीब पच्चीस सत्ताईस हज़ार रुपये की सालाना फीस देता है और कई सारी सीटें यहाँ पर रिक्त हैं, तो कई सारे पैसों का Ptet को खुद को घाटा है। और साथ ही जो कॉलेजेस हैं ना, वो भी चाहते हैं कि यहाँ पर counselling की प्रक्रिया को आगे चलाया जाए, जिससे यहाँ पर उनके जो भी सीट्स रिक्त हैं उन पर प्रवेश दिया जा सके। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर Ptet ने इस counselling प्रक्रिया को ऑफ कर दिया है। अगर फ्रेंड्स आप यहाँ पर बात करते हैं, अगर आप बीकानेर में यहाँ पर ऑफिस में जाते हैं, एक साथ होकर एक बंदा जाएगा ना तो कुछ भी नहीं होगा, लेकिन अगर आप यहाँ पर कुछ करते हैं तो हो सकता है कि आपके लिए एक अंतिम चांस आए। उन स्टूडेंट्स के लिए तो आना ही चाहिए जिनको ऑलरेडी कॉलेज मिल चुका था, लेकिन किसी न किसी डॉक्यूमेंट्स की वजह से उनका प्रवेश निरस्त हो गया था। तो फ्रेंड्स फाइनली यही कहना चाहूँगा कि भाई अगर आप कुछ करते हैं तो हो सकता है आपके लिए एक अंतिम चांस दिया जाए। बाकी यहाँ पर Ptet 2021 का notification जारी हो चुका है, that's mean Ptet 2020 को बिल्कुल ही ऑफ कर दिया गया है। अब आगे कुछ भी नहीं हो सकता, सीटें रिक्त हैं, आना चाहिए था, लेकिन 2021 का notification भी जारी करना था और यहाँ पर रिफंड का प्रोसेस भी स्टार्ट करना था। यही वजह है कि इसकी counselling की प्रक्रिया को ऑफ कर दिया गया है। मैं अपनी बात पर सही हूँ, आप पता कर लेना, सीटें अब भी रिक्त हैं। उसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं आगे।
Then friends बात करते हैं आपके रिफंड के प्रोसेस की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपके इसके counselling के ऑफ होने का यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुका है। तो यहाँ पर करीब पंद्रह दिन बाद, यानी आप ये मानकर चल सकते हैं कि भाई करीब 10 से 15 फरवरी तक आपके लिए यहाँ पर अलग से एक नोटिफिकेशन आ जाएगा जो कि आपके रिफंड के संबंध में होगा और आपका रिफंड आपके खाते में ऑनलाइन तरीके से होगा। यहाँ पर साफ और स्पष्ट देख सकते हैं कि जिनको महाविद्यालय बिल्कुल ही आवंटित नहीं हुआ उन्हें अड़तालीस सौ रुपये रिफंड होंगे। साथ ही ऐसे विद्यार्थी जिनको महाविद्यालय तो आवंटित हुआ लेकिन जिन्होंने रिपोर्टिंग नहीं की उनके छः सौ रुपये काट कर चौवालीस सौ रुपये के करीब रिफंड किए जाएंगे। ये रिफंड आपके स्वयं के बैंक खाते में ही होगा, यानी ऑनलाइन माध्यम से आपको ये रिफंड किया जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है कि आपको चैनल Job Luck के साथ जुड़े रहना है। जैसे ही इसके रिफंड का नोटिफिकेशन आता है तुरंत आपको सूचना दे दी जाएगी और साथ ही साथ आगे के प्रोसेस के बारे में भी संपूर्ण जानकारी दे दी जाएगी। Ptet 2021 के ऑनलाइन फॉर्म का वीडियो तीन फरवरी को आपको उपलब्ध करवा दिया जाएगा, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, वेट करना है। Then friends अगर आप यहाँ पर जो भी आपके सवाल हैं Ptet, बीएड या रीट को लेकर, तो आप मुझे insta ID job luck official पर या इस वीडियो की कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपके प्रत्येक सवाल का रिप्लाई अभी आपको दिया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही साथ फ्रेंड्स एक बात मैं आपको बता दूं कि भाई मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैंने पता है कि यहाँ पे सीटें रिक्त हैं, बट यहाँ पे counselling ऑफ कर दी गई है, उसमें मैं अकेला कुछ भी नहीं कर सकता। आप सभी को एकजुट होना पड़ेगा, तभी आगे कुछ हो सकता है। और फ्रेंड्स अभी आप इसका हेडेक ना ही लें तो बेहतर होगा, क्योंकि 2021 का नोटिफिकेशन आ चुका है और अगस्त तक आपका प्रवेश भी हो जाएगा, तो भाई पढ़ाई पे ध्यान दीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद जय भारत।